नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम kangen water के बारे में बात करेंगे। क्या है यह kangen water? क्या हम इसे रूटीन लाइफ में ड्रिंकिंग पर्पस के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं? क्या है इसे यूज़ करने के health benefits और लिमिटेशंस, और फिर यह kangen water क्या है और आपको कहाँ से मिल सकता है? तो इन सभी चीज़ों के बारे में आज हम बात करेंगे। तो अगर आप इन चीज़ों के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखें और मेरी चैनल Civil Engineering Forum को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों, ये तो हम सब जानते हैं कि हमारा बॉडी जो है वो 70% तक वाटर से बना है। तो इसीलिए हमारी फिजियोलॉजिकल नीड्स को सेटिस्फाई करने के लिए, फिजियोलॉजिकल नीड्स जैसे कि digestion, blood circulation, muscular functions और बहुत सारी हमारी बॉडी की नीड्स फुलफिल करने के लिए पानी इस्तेमाल होता है, वाटर इस्तेमाल होता है। तो इसीलिए हम कौन से टाइप का वाटर जो है वो कंज्यूम करते हैं उसके ऊपर बहुत सारी चीज़ें डिपेंड रहती है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, हम यहाँ पे kangen water के बारे में बात करेंगे। क्या हम इस kangen water को रूटीन लाइफ में कंज्यूम कर सकते हैं? पर हाँ, ये kangen water समझने के लिए हमें पहले पीएच वैल्यू क्या है ये समझना होगा। तो बेसिकली अगर मैं बताऊँ तो ये पीएच वैल्यू जो है वो बेसिकली एक मेजर है, वाटर कितना एसिडिक या फिर बेसिक है, तो इसका मेजर है। इसको अगर मेजर किया जाए तो इसकी वैल्यू 0 से 14 तक होती है। और अगर इसकी पीएच वैल्यू 7 है तो मतलब कि हमारा वाटर जो है वो न्यूट्रल है, ना तो एसिड ना तो बेस, ये न्यूट्रल है। अगर 0 टू 7 है तो ये एसिडिक हो गया, और मोर देन 7 है मतलब 7 से 14 तक है, 8 से 14 तक है तो हो गया बेसिक। और इस बेसिक वाटर को हम alkaline water बोलते हैं। पर अगर हम हमारे बॉडी की बात करें तो ड्रिंकेबल वाटर की पीएच कम से कम 7 और ज़्यादा से ज़्यादा 9 होनी चाहिए, मतलब कि 7 टू 9 के बीच में ही रहनी चाहिए ड्रिंकेबल वाटर की पीएच वैल्यू। तो मतलब अगर आपके बॉडी की पीएच वैल्यू 7 से कम है तो इसका मतलब है कि आपका बॉडी जो है वो एसिडिक है, और ये एसिडिक बॉडी होने की वजह से आपको कुछ प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ सकता है, जैसे कि गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स, पाइल्स, कॉन्स्टिपेशन, फिर किडनी प्रॉब्लम्स जैसे कि किडनी स्टोन, अल्सर और बहुत सारे प्रॉब्लम्स का सामना आपको करना पड़ सकता है अगर आपके बॉडी की पीएच मतलब एसिडिक है तो। और ओवरऑल अगर मैं बात करूँ तो आपके बॉडी की अगर पीएच जो है वो अल्कलाइन है, मतलब आपका बॉडी बेसिक है, तो ये सारे प्रॉब्लम्स एलिमिनेट हो जाता है। और इवन आपके बॉडी का थर्मोडाइनामिक्स जो है वो और उसके साथ साथ हमारा ब्लड फ्लो भी मेंटेन रहता है, तो हार्ट अटैक के चांसेस भी कम हो जाते हैं अगर आपके बॉडी की पीएच अल्कलाइन है तो। तो अगर आप alkaline water ड्रिंकेबल पर्पस के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इसके लिए kangen water machine जो है वो मार्केट में अवेलेबल है। और अब हम बात करेंगे कि आखिर ये मशीन वर्क कैसे करता है, नॉर्मल वाटर को alkaline water में कैसे कन्वर्ट करता है। तो बेसिकली ये टेक्निक सबसे पहले जापान में इंट्रोड्यूस हुई थी, जिसमें मशीन में बेसिकली दो चार्जेस इस्तेमाल होते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव। ये दोनों चार्जेस एसिडिक और alkaline water को अलग कर देते हैं और इस तरह से हम alkaline water को ड्रिंकेबल पर्पस के लिए यूज कर सकते हैं। और अब हम बात करेंगे कि आखिर हमें ये मशीन यूज करनी चाहिए कि नहीं। तो यहाँ पे मैं आपको ये क्लियरली बता देना चाहूँगा क्योंकि ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है। देखिए, आपको alkaline water कुछ इन्हीं कंडीशंस में इस्तेमाल करना चाहिए, वरना आपको ये यूज़ नहीं करना है। जैसे कि एक तो अगर आपका बॉडी जो है वो एसिडिक है तो ये आपको आपकी रूटीन लाइफ में बहुत से प्रॉब्लम्स दे सकता है, तो ये प्रॉब्लम्स आपको फेस करने पड़ सकते हैं। और क्योंकि ये alkaline water जो है वो एक्चुअली क्या है कि अभी रिसर्च फेज में है, अभी कुछ ही स्टडीज़ ने मतलब हमें इसके हेल्थ benefits दिखाए हैं और वो भी बहुत स्मॉल स्टडीज़ आप समझ सकते हैं, इसीलिए लोग इसे वर्ल्ड वाइड यूज़ नहीं कर रहे हैं। और हाँ, अगर आप ये alkaline water ज़्यादा मात्रा में लेते हैं तो इससे क्या है कि आपके पेट में जो डाइजेस्टिव बैक्टीरियाज है, अच्छे वाले बैक्टीरियाज है, वो भी मर जाएंगे, तो इससे आपको digestion में भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो अगर आप alkaline water लेते भी हैं तो भी आपको एक लिमिट के अंदर ही लेना है, बाकी इसके साथ साथ नॉर्मल वाटर भी कंज्यूम करना है। और दूसरी चीज़ ये कि ये मशीन जो है वो मार्केट में थोड़ा सा एक्सपेंसिव मिलता है, तो अगर आप 2 से 3 लाख तक इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं drinking water के लिए तो ही इसे खरीदने की सोचें, क्योंकि इसके अलावा हमारे पास बहुत से ऑल्टरनेटिव ऑप्शंस अवेलेबल है। And these were only my suggestions, you can take your doctor's opinion. तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा, और अगर ऐसा है तो इसे लाइक कर दीजिए और मेरी चैनल Civil Engineering Forum को सब्सक्राइब जरूर करें। This is all for today, thank you for watching.